हेलो ऑफिसर्स, क्या हाल चाल है आप सभी के? I hope कि आप सभी बढ़िया होगे और आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छे से चल रही होगी। आज का हमारे इस वीडियो का जो टॉपिक रहने वाला है वो रहने वाला है election process in India. I mean जो भी इलेक्शंस होते हैं उनकी क्या प्रोसेस रहती है, वो लोग कैसे इलेक्ट होते हैं, कैसे नॉमिनेट होते हैं, एमएलए का मतलब क्या होता है, एमपी का मतलब क्या होता है, एमपी इलेक्ट कैसे होते हैं, एमएलए इलेक्ट कैसे होते हैं, हर हर एक चीज के बारे में, विधानसभा, Rajya Sabha, लोकसभा, ये क्या होते हैं, क्योंकि ये चीजें ना बहुत सारे बच्चों को नहीं पता होती हैं, बहुत सारे बच्चों को नहीं पता होती। उन्हें पता है कि हाँ इलेक्शन तो हो रहे हैं किसी चीज के, बट उन्हें नहीं पता होता कि इलेक्शन किस चीज के हो रहे हैं। उन्हें नहीं पता होता एमएलए कैसे इलेक्ट होता है, उन्हें नहीं पता एमएलए का काम क्या होता है। मतलब ये बहुत सारे ऐसे क्वेरीज, बहुत सारे क्वेश्चंस लोगों के मन में रहते हैं। लेकिन कई बार क्या होता है, जो बड़े बच्चे हो जाते हैं वो इस चीज़ को पूछने में भी हेजिटेट होते हैं कई बार कि भाई एमएलए एमपी कौन होते हैं, लोकसभा क्या होता है, विधानसभा, विधान मतलब परिषद या फिर Rajya Sabha, ये सब क्या होता है नहीं पता। तो उन सब चीज़ों के बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, ठीक है। उसमें हमने मतलब इसमें मैं ये भी बताऊंगा कि प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर का काम क्या होता है, मतलब हर एक चीज़ के बारे में हम बात करने वाले हैं। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले गाइस, जो भी हिस्ट्री, पॉलिटी या ज्योग्राफी की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, चाहे एनडीए, सीडीएस, सीएपीएफ या आईएएस एग्जाम, कोई सा भी एग्जाम अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो, अगर आप पॉलिटी, ज्योग्राफी एंड हिस्ट्री के लोग पढ़ना चाहते हो तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगे हर एक प्लेलिस्ट के, पूरा कंटेंट अवेलेबल है, आप चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। तो इस वीडियो में स्टार्ट करने वाले हैं हमारी Election process in India की। चलिए शुरू करते हैं। देखो, वीडियो कुछ चीजें जानने से पहले हमें कुछ पहले के फंडामेंटल्स पता होने चाहिए, कुछ बेसिक चीजें पता होनी चाहिए। आप सभी को पता है, अगर आपने पॉलिटी पढ़ी है, जो भी यूपीएससी के एस्पिरेंट्स हैं उन सभी चीज सभी को ये बात पता होती है कि हमारा जो देश है वो क्वासी फेडरल कंट्री है, ठीक है। क्वासी फेडरल कंट्री है और क्वासी फेडरल का मतलब क्या होता है ये उन बच्चों को बताते हैं जिनको कुछ भी नहीं पता। क्वासी फेडरल कंट्री का मतलब, हमारे देश में दो सरकार काम करती हैं। अगर हम हमारे देश के कानून को और अमेरिका के कानून को कंपेयर करते हैं तो दोनों जगह अगर यूएसए का वहां की गवर्नमेंट देखते हैं और इंडिया की गवर्नमेंट को कंपेयर करते हैं, दोनों जगह क्या है, दो गवर्नमेंट काम करती हैं, state government and central government. लेकिन अमेरिका क्या है, अमेरिका एक फेडरल कंट्री है, लेकिन इंडिया अपना क्वासी फेडरल कंट्री है। क्यों? क्वासी फेडरल का मतलब ये होता है कि ये कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड एक सिस्टम होता है जो कि इंडिपेंडेंट सारी जिम्मेदारी खुद लेता है। मतलब वो एक सिस्टम की इंडिपेंडेंट हर एक जिम्मेदारी वो खुद से डील करता है, मतलब हर एक चीज से वो खुद से डील करता है। मैं आगे और अच्छे से बताऊंगा। तो क्वासी फेडरल का मतलब ये है कि दो गवर्नमेंट काम करती हैं, लेकिन इसमें जो सुपीरियर रहेगी, यानी सेंट एक गवर्नमेंट के पास पावर ज्यादा रहेगी। सेंट्रल अपने इंडिया में क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दो गवर्नमेंट रूल करती हैं, लेकिन सबसे ज्यादा पावर किसके पास है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। इसीलिए हमारा देश क्वासी फेडरल कंट्री है। अमेरिका में क्या है कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों रूल करती हैं, लेकिन दोनों के पास पावर इक्वल है। अगर दो स्टेट गवर्नमेंट अपना कुछ काम करना चाहती है तो वो खुद में सक्षम है हर एक निर्णय लेने के लिए, हर एक डिसीजन लेने के लिए। उसको परमिशन नहीं चाहिए होगी सेंट्रल गवर्नमेंट की, उसको कोई भी मतलब कोई कुछ भी परमिशन नहीं चाहिए, कोई भी बजट नहीं चाहिए सेंट्रल गवर्नमेंट से। उसके पास इतनी ज्यादा पावर, इतनी ज्यादा डिसीजन लेने में सक्षम है, उसको वो इंडिपेंडेंट है कंप्लीटली। इसीलिए अमेरिका क्या है, एक फेडरल कंट्री है, ठीक है। तो यहां पर आप समझ गए होंगे कि क्वासी फेडरल और फेडरल कंट्री में क्या डिफरेंस होता है। तो हमारा इंडिया क्वासी फेडरल कंट्री है, ये चीज आप समझ गए, ठीक है। अब फेडरल का मतलब और मैं अच्छे से समझाऊं कि ये क्या है। फेडरल का मतलब, फेडरल का मतलब है हैविंग और relating to a system of government. ये जो फेडरल का मतलब, ये वर्ड जो है गवर्नमेंट के एक सिस्टम से रिलेटेड है। और इसमें क्या होता है कि काफी सारे जैसे स्टेट्स, मान लो अपना देश है, 28 स्टेट्स मिलकर एक देश बनता है इंडिया। उसी तरह से यूएसए क्या है, यूएसए में यूएसए कैसे बना इतना बड़ा, मतलब अगर मैं बात करूं यूएसए काफी ज्यादा बड़ा है एरिया वाइज, ठीक है, काफी ज्यादा बड़ा एक देश है, ठीक है, एक कॉन्टिनेंट कहूं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। उसमें क्या था, छोटे छोटे देश थे, उन्होंने सबने मिलकर एक बड़ा यूएसए फॉर्मेशन की। तो उसी तरह से कि छोटी छोटी जो स्टेट्स हैं या छोटी छोटी कंट्रीज होती हैं वो सब मिलकर एक बड़ा बड़ा सिस्टम में बनाती है, ठीक है, बड़े सिस्टम की फॉर्मेशन करती हैं, ठीक है। तो यहां पर लिखा है several states form a unity, यानी कि बहुत सारे जो अब 28 स्टेट्स मिलकर क्या बना रहे हैं, इंडिया बना रहे हैं, ठीक है। लेकिन यहां पर फेडरल, यहां पर हम क्या पढ़ रहे हैं, फेडरल का मतलब, तो यहां पर 28 स्टेट्स क्या मिलकर इंडिया को फॉर्म फॉर्म कर रहे हैं, ठीक है, इंडिया का फॉर्मेशन कर रहे हैं। लेकिन यहां पर स्टेट गवर्नमेंट इंडिपेंडेंट नहीं है, वो कहीं ना कहीं इंडिपेंडेंट है किस पे, सेंट्रल गवर्नमेंट पे, ठीक है। तो फेडरल का मतलब इसीलिए क्वासी फेडरल है। और फेडरल का मतलब होता है कि सेवरल स्टेट्स फॉर्म करके एक देश बना रहे हैं और वो सारे स्टेट्स इंडिपेंडेंट हैं अपने सारे इंटरनल अफेयर्स को डील करने में। आपको अभी भी थोड़ा सी चीजें क्लियर नहीं होंगी, मैं आपको और अच्छे से समझाता हूं। मैंने कहा कि हमारा इंडिया देश क्वासी फेडरल कंट्री है, और मैंने आपसे यह कहा कि अमेरिका जो है वो फेडरल कंट्री है। क्वासी फेडरल कंट्री का मतलब होता है कि एक गवर्नमेंट दूसरी गवर्नमेंट से सुपीरियर होती है। जैसे कि हमारे देश में सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट के कंपेयर में मोर पावरफुल है, उसके पास डिसीजन लेने की ज्यादा ताकत है, उसके पास फाइनेंशियल बजट ज्यादा है, ठीक है। वो देश में जो भी काम करेगी उसके पास वो खुद से डिसीजन लेगी, उसको किसी से परमिशन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वो क्वासी फेडरल कंट्री हो गया, यानी कि हमारा देश। और अमेरिका फेडरल कंट्री है, यानी कि अमेरिका भी कुछ सेवरल स्टेट्स मिलकर एक अमेरिका को फॉर्मेशन करती हैं, लेकिन उसमें हर एक स्टेट खुद से डिसीजन लेने में सक्षम है, खुद से डिसीजन, खुद से कुछ काम करने में इंडिपेंडेंट है, अपने इंटरनल अफेयर्स में डील करने में वो खुद से सक्षम है, उसी को कहा जाता है फेडरल कंट्री। इसीलिए फेडरल का मतलब यही होता है कि सेवरल स्टेट्स मिलकर एक देश का फॉर्मेशन करते हैं और उसको फेडरल कंट्री कहा जाता है। अब आप फेडरल और क्वासी फेडरल का बहुत अच्छे से मतलब समझ गए होंगे, और हमारा देश क्वासी फेडरल कंट्री, यही चीज आप बहुत अच्छे से समझ गए।
ठीक है, अब मैं बात कर रहा हूं यहां पर दो लोगों की, जो कि देखो अपनी, और एक और बात, अब अपने देश में ना तीन कैटेगरी रूल करती हैं। एक आता है एग्जीक्यूटिव, एक आता है लेजिस्लेटिव, एक आता है जुडिशरी। ठीक है, एग्जीक्यूटिव वो होते हैं, देखो एग्जीक्यूटिव का मतलब क्या है, जो किसी भी चीज को एग्जीक्यूट करते हो। तो अपने एग्जीक्यूशन में कौन आते हैं, जो हायर अथॉरिटीज होती हैं, जैसे कि प्रेसिडेंट एंड प्राइम मिनिस्टर। अब ये प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर क्या करते हैं, इस पूरे देश को एग्जीक्यूट करके पूरा इस देश को, अपने देश इंडिया को रन करते हैं। ठीक है, तो और लेजिस्लेटिव क्या होता है, पार्लियामेंट। पार्लियामेंट में कौन कौन होता है, लोकसभा और Rajya Sabha, जो कि क्या करते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए कानून बनाते हैं, लॉ बनाते हैं, लॉ मेकिंग होता है। ठीक है, तो प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन प्रोसीजर क्या है वो अगर आपको जानना है, आपको पढ़ना है, आपको समझना है, तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है प्रेसिडेंट एंड प्राइम मिनिस्टर के ऊपर कि भाई प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर की हर एक चीज के बारे में उसमें बताया मैंने आपको, उसमें कि उनकी सैलरी कैसे होती है, इनको अपॉइंटमेंट कैसे कौन करवाता है, उनका उनकी ओथ कौन दिलाता है, उन, ठीक है, उनकी हर एक चीज के बारे में मैंने एक सेपरेट वीडियोस बनाए हुए हैं, तो आप एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। इस तरह से आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। इंपॉर्टेंट पोस्ट है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में उनके बारे में। ठीक है, तो हम मेन चीज के ऊपर बात करने वाले हैं कि भाई लोकसभा, Rajya Sabha और विधानसभा। ठीक है, विधानसभा को कहा जाता है लेजिस्लेटिव असेंबली। ठीक है, Rajya Sabha को कहा जाता है upper house, लोकसभा को कहा जाता है lower house. ठीक है, तो अब इससे पहले हम एक और चीज पढ़ते हैं। अब ये मान लो हमारा देश है पूरा एक इंडिया, इसमें 28 स्टेट्स हैं, 8 यूनियन टेरिटरी है। ठीक है, क्या आप याद रखना, इंडिया में 28 यानी 28 राज्य हैं और 7-8 यूनियन टेरिटरी हैं। ठीक है, पहले 7 थी लेकिन अभी 8 यूनियन टेरिटरी हैं क्योंकि इसमें लद्दाख भी आ जाता है। ठीक है, अब एक और बात, स्टेट्स क्या है, देखो हर एक स्टेट का एक चीफ मिनिस्टर होता है। ठीक है, और जो कि लीडर होता है किसका, मैं बात करता हूं, मैं आपको समझाता हूं। देखो एक स्टेट में एक सरकार होती है, हर एक स्टेट की अपनी एक सरकार है। ठीक है, अगर मैं उत्तर, यहां पर मैं एग्जांपल लेके चलूंगा उत्तर प्रदेश का। उत्तर प्रदेश में किसकी सरकार है, आदित्य योगी नाथ जी की। ठीक है, अब ये आदित्य योगीनाथ जी चीफ मिनिस्टर इस राज्य, उत्तर प्रदेश राज्य के कैसे बने, इनका एक इलेक्शन हुआ, ठीक है, जिसको कहा जाता है विधानसभा चुनाव यानी state assembly election. अभी भी रिसेंटली अपना जो कल state assembly election हुए जिसका रिजल्ट 10 तारीख को आया, कल ही अब इस चीज का रिजल्ट आया। ठीक है, किसका, state assembly election हुए, और इस state assembly election में एक इलेक्शंस होते हैं। ठीक है, और इलेक्शन कौन करवाता है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ये इलेक्शन करवाती है, और ये कोशिश करती है कि चुनाव से पहले, चुनाव के दौरान और चुनाव के बाद कोई भी गलत तरीके से चुनाव ना हो और सबको बराबर तरीके से वोट करने का मौका मिले और इक्वल मतलब ट्रांसपेरेंसी के साथ वोट हो और सबको इक्वल जो जीत मतलब कोई भी पार्टी जो पार्टिसिपेट कर रही है इलेक्शन में, जो भी वोट करना मतलब पार्टिसिपेट कर रही है अपना चीफ मिनिस्टर बनने में, अपनी पार्टी को जिताने में, वो ट्रांसपेरेंसी के साथ हो, ठीक है। तो ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का काम होता है कि वो एक ट्रांसपेरेंसी के साथ इलेक्शन कंडक्ट करवाए और जो भी पार्टी जीते उसका प्रॉपर उसका रिजल्ट उसको दिया जाए। तो कल अपना जो रिजल्ट आया उसमें कौन, आदित्य योगीनाथ जी भाई उत्तर प्रदेश के सीएम बन गए। अब सीएम कैसे बनते हैं कि भाई स्टेट असेंबली इलेक्शन होता है जिसको विधानसभा चुनाव कहा जाता है, ठीक है। तो विधानसभा चुनाव में एक इलेक्शन करवाए जाते हैं और इलेक्शन में क्या होता है, जो भी पार्टीज खड़ी होती हैं जैसे कि कांग्रेस, सपा, बीजेपी, है ना, और जो भी अदर पार्टी होती हैं, ये सारी पार्टीज खड़ी होती हैं। अब हम लोग क्या करते हैं, हम लोग इनमें इनको वोट देते हैं, यानी कि स्टेट असेंबली इलेक्शन में जो भी पार्टीज पार्टिसिपेट करती हैं वो इलेक्शन में वोट कौन देते हैं उन्हें, उन्हें देते हैं वोट पब्लिक। और वो जो भी पार्टी जीतती है, सपोज बीजेपी जीती, अब उसमें बीजेपी में जो भी पार्टी जीती उन्होंने क्या किया, मिलकर अपने एक लीडर को डिसाइड किया कि मेरे, मान लो बीजेपी पार्टी जीती तो उत्तर प्रदेश में बीजेपी पार्टी ने डिसाइड किया कि हमारे पार्टी के लीडर योगी आदित्यनाथ जी होंगे। तो उन्होंने क्या किया, उत्तर प्रदेश में जो चीफ मिनिस्टर हैं वो योगी आदित्यनाथ जी को बना दिया। इस तरह से होते हैं विधानसभा चुनाव, स्टेट असेंबली इलेक्शन, ठीक है। अब चीफ मिनिस्टर क्या होते हैं, चीफ मिनिस्टर एक एग्जीक्यूटिव पावर होती है स्टेट की। मैंने आपको बताया ना कि एग्जीक्यूटिव पावर क्या है कि जो किसी चीज को रन करे, मतलब जो इतना पावरफुल हो कि वो कंप्लीटली एग्जीक्यूट करके किसी भी चीज को रन करे। जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस देश को चलाने के लिए प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर मिलकर इस देश को चलाते हैं, ठीक है। उसी तरह से चीफ मिनिस्टर का काम होता है कि एक राज्य को चलाना, एक राज्य को रन करना, एक राज्य में जो भी चीजें होती हैं उन सभी चीजों से डील कौन करता है, चीफ मिनिस्टर डील करते हैं कि क्या डेवलपमेंट कराना है, क्या हॉस्पिटल बनाना है, क्या स्कूल बनाना है, कितनी महंगाई है, कौन सी बैंक में क्या चल रहा है, यानी हर एक हर एक सिचुएशन को कौन डील करता है, चीफ मिनिस्टर डील करता है। सेम किसकी तरह, प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट की तरह, जैसे कि प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट इंडिया को रन करते हैं, वैसे ही चीफ मिनिस्टर किसको रन करते हैं, एक राज्य को रन करते हैं, ठीक है। तो आप यहां पर मैंने आपको बात बताई स्टेट्स की कि हर एक राज्य में एक चीफ मिनिस्टर होता है, एक मुख्यमंत्री होता है जो कि इलेक्ट होता है किसके द्वारा, पब्लिक के द्वारा। यानी कि ये ये जो स्टेट असेंबली इलेक्शन है ये कंडक्ट करवाए जाते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के थ्रू, ठीक है। और ये किसके द्वारा इलेक्ट होते हैं, एक पार्टीज खड़ी होती हैं, डिफरेंट डिफरेंट पार्टीज खड़ी होती हैं एक स्टेट में, एक अपोजिशन में, हर तरह से, ठीक है। उसमें हम वोट देते हैं, हम वोट देते हैं तो वो पार्टी जीत जाती है, और वो जीत जाती है वो डिसाइड करती है कि उनकी पार्टी का लीडर कौन है, और जो लीडर होता है उसको एज अ चीफ मिनिस्टर घोषित कर दिया जाता है, वो अपनी ओथ ले लेता है। ये स्टेट की कहानी थी। इसी तरह से क्या होता है, यूनियन टेरिटरी के भी इलेक्शन होते हैं। यूनियन टेरिटरी में क्या होता है, वहां पर भी सेम असेंबली इलेक्शन करवाए जाते हैं, ठीक है। वहां पर भी टेरिटोरियल गवर्नमेंट का फॉर्मेशन होता है, वहां पर भी इलेक्शंस करवाए जाते हैं, वहां पर भी जो सीएम बनते हैं या वहां पर गवर्नर, देखो तीन में जो स्मॉलर यूनियन टेरिटरी होती है ना, अगर मैं बड़ी यूनियन टेरिटरी की बात करता हूँ, जैसे दिल्ली हो गया, ये एक बड़ी यूनियन टेरिटरी है, कैपिटल ऑफ इंडिया है। तो पुंडुच ये और कुछ ऐसी यूनियन टेरिटरी होती है जिनको स्पेशल स्टेटस भी दिया जाता है, ठीक है। तो काफी काफी ऐसी यूनियन टेरिटरी होती हैं जो कि छोटी यूनियन टेरिटरी हैं, जैसे कि, ठीक है, तो उनको उनको कौन लीड करता है, उनमें गवर्नर अपॉइंट किया जाता है, किसके द्वारा, प्रेसिडेंट के द्वारा। और वहां की सारी चीजों को कौन डील करता है, प्रेसिडेंट देखता है कि अगर वहां की गवर्नमेंट, मान लो प्रेसिडेंट एक गवर्नर भेजता है यूनियन टेरिटरी में कि आप जाकर वहां उस यूनियन टेरिटरी को आप रन करोगे, आप चलाओगे, ठीक है। और कई यूनियन टेरिटरी में चीफ मिनिस्टर भी होता है, जैसे कि दिल्ली में मैं बात करूं तो अपने अरविंद केजरीवाल जी हैं, ठीक है। और सपोज इन फ्यूचर अगर कभी अरविंद केजरीवाल जी उस दिल्ली को, यानी उस कैपिटल ऑफ इंडिया दिल्ली को चलाने में असमर्थ होते हैं, तो वहां पर एक गवर्नर भी होता है। या फिर अगर तो प्रेसिडेंट क्या करते हैं, गवर्नर से कहते हैं कि भाई ये जो पार्टी है, ये जो सरकार है चीफ मिनिस्टर की अरविंद केजरीवाल जी की, ये इस राज्य को या इस यूनियन टेरिटरी को चलाने में असमर्थ है, तो हम इसको हटा रहे हैं और तब तक के लिए आप इस देश, इस राज्य, इस यूनियन टेरिटरी को संभालो, ठीक है। और तभी और ये चीज ये कमांड दे दी जाती है इलेक्शन कमीशन को कि आप इस यूनियन टेरिटरी में या इस स्टेट में इलेक्शन कंडक्ट करवाने की प्रक्रिया चालू कर दो, ठीक है। तो यूनियन टेरिटरी जो छोटी छोटी यूनियन टेरिटरी होती है उनमें गवर्नर अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा, वहां पर गवर्नर उस यूनियन टेरिटरी को डील करता है। और काफी ऐसी यूनियन टेरिटरी होती है जहां पर चीफ मिनिस्टर भी इलेक्ट होता है, वहां पर टेरिटोरियल गवर्नमेंट बनाई जाती है, ठीक है। तो स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी के आप समझ गए होंगे कि वहां पर गवर्नमेंट फॉर्मेशन कैसे होती है, ठीक है। मैंने आपको बताया इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया क्या कोशिश करती है कि सबको प्रॉपर तरीके से वोट करने का मौका मिले विद ट्रांसपेरेंसी। तो तीन तरह के इलेक्शन होते हैं, अपन यहाँ पर तीन तरह के क्या, चार तरह के इलेक्शंस पढ़ने वाले हैं। तीन तरह के मान लो, तीन तरह के कौन कौन से, लोकसभा इलेक्शन, Rajya Sabha election और विधानसभा इलेक्शन, ये हम पढ़ने वाले हैं। स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में 28 स्टेट्स होते हैं, 3 यूनियन टेरिटरीज की बात करी गई यहाँ पर, दिल्ली, पौंडीचेरी, जम्मू एंड कश्मीर। ये तीन यूनियन टेरिटरी ऐसी हैं जिनको स्पेशल स्टेटस मिला हुआ है सरकार के द्वारा, ठीक है। तो कौन कौन सी यूनियन टेरिटरी, 28 राज्य जहां पर आपको चीफ मिनिस्टर देखने को मिलेंगे, जहां पर इलेक्शन करवाए जाते हैं, जहां पर विधानसभा इलेक्शंस होते हैं, ठीक है, विधानसभा चुनाव होते हैं, जहां पर प्रॉपरली वहां के चीफ मिनिस्टर को किसके द्वारा चुना जाता है, पब्लिक के द्वारा चुना जाता है, इलेक्ट किया जाता है, नॉमिनेट नहीं। हालांकि इन तीन यूनियन टेरिटरी के अलावा, यानी दिल्ली, पौंडुचेरी और जम्मू कश्मीर, इन तीन यूनियन टेरिटरी के अलावा जो अदर यूनियन टेरिटरी है वहां पर गवर्नर अपॉइंट किया जाता है, किसके द्वारा, प्रेसिडेंट के द्वारा। लेकिन इन यूनि, तीन यूनियन टेरिटरी में इलेक्शंस कंडक्ट करवाए जाते हैं और यहाँ के चीफ मिनिस्टर को पब्लिक चुनती है।
ठीक है, तो एक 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 इलेक्शन को, एक एक पार्ट को हम बहुत आराम से पढ़ेंगे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे लोकसभा। देखो, इस चीज को भी पढ़ने से पहले एक और चीज मैं बताता हूं। पार्लियामेंट है, जब जो मैंने आपको बताया पार्लियामेंट क्या काम करती है, कानून बनाती है। पार्लियामेंट में दो हाउस होते हैं, लोकसभा हाउस और Rajya Sabha हाउस। लोकसभा हाउस को कहा जाता है lower house और Rajya Sabha को कहा जाता है upper house. Lok Sabha में टोटल सीट्स होती हैं 545 और Rajya Sabha में टोटल सीट्स होती हैं 245। ठीक है, कितनी? लोकसभा में 545 मेंबर्स बैठते हैं और Rajya Sabha में 245 सीट्स होती हैं, यानी 245 मेंबर्स बैठ सकते हैं। लोकसभा में 543 जो मेंबर्स होते हैं वो इलेक्ट होते हैं, कहां से? स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी से, यानी कि फाइव 543 इलेक्ट होते हैं और दो एंग्लो इंडियंस कम्युनिटी यानी नॉमिनेट की जाती है प्रेसिडेंट के द्वारा। समझो, पार्लियामेंट में दो हाउस होते हैं, लोकसभा और Rajya Sabha, जिसमें टोटल सीट्स होती हैं 545, जिसमें 543 मेंबर्स आते हैं कहां से? स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी से, और दो आते हैं, दो मेंबर्स कहां से आते हैं? प्रेसिडेंट के द्वारा नॉमिनेट किए जाते हैं एंग्लो इंडियन कम्युनिटी से। ठीक है, अब जो 543 मेंबर्स जो स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी से आते हैं उसमें भी 524 आते हैं स्टेट से और 19 आते हैं यूनियन टेरिटरी से। ठीक है, ये मैंने आपके सामने हिरार्की बना रखी है, इसको आप रीड करना कि टोटल लोकसभा में 545 मेंबर्स हैं, जिसमें 543 आते हैं स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी से, और जिसमें दो आते हैं नॉमिनेट किए जाते हैं प्रेसिडेंट के द्वारा, दो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी से। अब जो 543 इलेक्ट होकर आते हैं स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी से, उसमें भी 524 आते हैं स्टेट से और 19 आते हैं यूनियन टेरिटरी से। ठीक है, अब मैं बात कर रहा हूं Rajya Sabha की। Rajya Sabha जिसको upper house कहा जाता है, इसमें 245 सीट्स होती हैं, इसमें 233 होते हैं इलेक्ट किसके द्वारा? स्टेट लेजिस्लेचर के द्वारा। ठीक है, और 12 मेंबर्स कहां से आते हैं? 12 मेंबर्स बिलोंग करते हैं art, literature, science and social service in department, यानी इन डिपार्टमेंट से जो 12 मेंबर्स होते हैं उनको नॉमिनेट किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा सिंगल ट्रांसफरेबल वोट के द्वारा, एसटीवी। अब ये एसटीवी क्या है ये मैं आपको कभी और बताऊंगा, लेकिन सिंगल ट्रांसफरेबल वोट के द्वारा प्रेसिडेंट के द्वारा 12 मेंबर्स नॉमिनेट किए जाते हैं। कौन से डिपार्टमेंट से? Art, literature, science and social service. ठीक है, अब हम आगे चलते हैं। अब हम पढ़ने वाले लोकसभा के बारे में। देखो, लोकसभा को lower house कहा जाता है। ये जो लोकसभा के मेंबर्स हैं ये इलेक्ट होते हैं पब्लिक के द्वारा, यानी कि लोकसभा के इलेक्शन हर पांच साल में कंडक्ट करवाए जाते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा। समझो, लोकसभा के इलेक्शन हर पांच साल में कंडक्ट करवाए जाते हैं ठीक है। और ये होते हैं इलेक्ट पब्लिक के द्वारा, जो मेंबर्स खड़े होते हैं लोकसभा मेंबर्स, वो उनके इलेक्शन हर पांच साल में होते हैं। और लोकसभा के मेंबर्स किसके द्वारा चुने जाते हैं? पब्लिक के द्वारा चुने जाते हैं, यानी कि पब्लिक वोट देती है हर पांच साल में, और ये मेंबर्स लोकसभा के मेंबर्स खड़े होते हैं, ठीक है। और जीतने के लिए 50% से ज्यादा वोट चाहिए होते हैं। जिस भी पार्टी, जो भी पार्टी जीतती है उसकी जो वोटिंग होती है पब्लिक के द्वारा, उसमें 50% से वोट ज्यादा चाहिए, यानी कि अप्रोक्स 272 वोट्स रिक्वायर्ड हैं अगर लोकसभा में जो भी पार्टी जीतना जीतना चाहती है। अगर मान लो बीजेपी है, ठीक है, जो भी पार्टीज हैं, आम आदमी पार्टी है, कांग्रेस है, ये तीनों पार्टीज अगर मान लो खड़ी होती हैं लोकसभा चुनाव के लिए, जो कि हर पांच साल में कंडक्ट करवाए जाते हैं, इसमें पब्लिक के द्वारा वोट दिए जाते हैं। इसमें जिस भी पार्टी को जीतना है, जो भी पार्टी जीतना चाहती है, उसको 50% से ज्यादा वोट चाहिए। और सपोज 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 अगर यहां पर कोई भी पार्टी मेजोरिटी यानी 50% से वोट ज्यादा नहीं लेकर आ पाती है, तो वो गठबंधन भी कर सकती है, ठीक है। उसको छह महीने का टाइम पीरियड दिया जाता है कि अगर छह तीन महीने बेसिकली, ठीक है, उसको कहा जाता है कि आप अपनी मेजोरिटी प्रूव कर दो, ठीक है, यानी आप किसी और पार्टी के साथ गठबंधन कर लो। मान लो 200 वोट बीजेपी के आए, ठीक है, और आम आदमी पार्टी के 100 आए, ठीक है, तो अगर मान लो 300 वोट की रिक्वायरमेंट है मेजोरिटी प्रूव करने के लिए, तो आम आदमी पार्टी और बीजेपी गठबंधन भी कर सकते हैं और मिलकर मेजोरिटी प्रूव कर देंगे, और इस तरह से लोकसभा मेंबर यानी लोकसभा में जो मेंबर्स आते हैं यानी वो पार्टी जीत जाएगी, और वो लोग वो सारी वो पूरी पार्टी मिलकर अपने लीडर को डिसाइड करेगी ये मेरा लीडर है, और उसको as a prime minister appoint कर दिया जाता है, ठीक है। तो प्राइम मिनिस्टर क्या है? प्राइम मिनिस्टर इनडायरेक्टली इलेक्ट हो रहे हैं, यानी इलेक्ट कैसे हो रहे हैं? देखो मैंने आपको बताया लोकसभा चुनाव हर पांच साल में कंडक्ट करवाए जाते हैं, जो कि इलेक्शन होते हैं हर पांच साल में, और उसमें जो वोट देते हैं वो हम आम हम पब्लिक ही देते हैं, ठीक है। अब अगर मान लो मेजोरिटी यानी 50% से वोट ज्यादा अगर किसी पार्टी के पास आ गए तो वो पार्टी जीत गई और वो अपने लीडर को एज अ प्राइम मिनिस्टर मतलब अपॉइंट करवा देगी, ठीक है। लेकिन अगर वो मेजोरिटी प्रूव नहीं कर पाती तो वो किसी और पार्टी के साथ गठबंधन भी कर सकती है, और गठबंधन करके कि वो, और उसको टाइम पीरियड दिया जाता है छह महीने का, उसको छह महीने का टाइम पीरियड दिया जाता है। छह महीने में अगर वो अपनी मेजोरिटी प्रूव कर देता है तो उसको उस पार्टी को जीतता हुआ माना जाता है और उस वो अपने लीडर को प्राइम मिनिस्टर बना सकती है। ये होते हैं लोकसभा के चुनाव, ठीक है। ये कहानी है लोकसभा की। अब हम बात करने वाले Rajya Sabha की। Rajya Sabha की कहानी ये है कि Rajya Sabha के जो मेंबर्स हैं वो इनडायरेक्टली इलेक्ट होते हैं पब्लिक के द्वारा। इनडायरेक्टली इलेक्ट कैसे होते हैं? हम लोग क्या करते हैं, एमएलए चुनते हैं, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली।
ठीक है, मेंबर्स ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, हम लोग क्या करते हैं, हम हम वोट देते हैं एमएलए को, यानी कि मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, समझो आप लेजिस्लेटिव असेंबली यानी कि जो Rajya Sabha है, यानी जो राज्य में एमएलए होते हैं, हर एक राज्य में एमएलए होते हैं, ठीक है, वो हम लोग उन्हें इलेक्ट करते हैं पब्लिक के द्वारा, और एमएलए चूज करते हैं Rajya Sabha मेंबर्स को, ठीक है, एमएलए अपने Rajya Sabha मेंबर्स को चूज करते हैं, तो कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली पब्लिक के द्वारा चुने जा रहे हैं। हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग वोट दे रहे हैं एमएलए को, हम लोग इलेक्ट कर रहे हैं एमएलए को, और एमएलए चूज कर रहे हैं Rajya Sabha मेंबर्स को कि भाई Rajya Sabha के मेंबर्स कौन कौन होने चाहिए, ये डिसाइड करते हैं MLA, members of legislative assembly. और ये हो जो एमएलए हैं वो Rajya Sabha मेंबर्स को किसके द्वारा चुनते हैं, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट के द्वारा। और इनका जो टेन्योर होता है वो छह साल का होता है, ठीक है, छह साल का होता है। लेकिन इसमें वन थर्ड सीट्स का इलेक्शन हर दो साल में होता है। जैसे कि मैं बात करूं कि हर दो साल में इलेक्शन करवाए जाते हैं, जैसे अभी कुछ पांच से छह स्टेट्स के इलेक्शन हुए, जिसमें मणिपुर, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, गोवा और पंजाब, मतलब ये कुछ कुछ ही स्टेट्स के इलेक्शन हुए थे अभी, ठीक है, पांच से छह स्टेट्स। और फिर हर दो में दो आ, क्या बोलते हैं, हर दो साल बाद और भी इलेक्शंस होते हैं, या फिर कुछ टाइम पीरियड के बाद इलेक्शन कमीशन अपने अकॉर्डिंग डिसाइड करती है और वो इलेक्शंस कंडक्ट करवाती है हर दो साल में, ठीक है। और इस तरह से इनका जो टेन्योर छह साल का होता है, समझे। तो Rajya Sabha का मैं वापस से समझाता हूं। Rajya Sabha के जो मेंबर्स हैं, यानी कि लोकसभा के मेंबर्स, आपको पता चल गए कि भाई लोकसभा में वहां के मेंबर्स कैसे बैठते हैं जाके, ये बात आपको समझ में आ गई। अब Rajya Sabha के मेंबर्स वहां पर कैसे बैठते हैं, यानी पार्लियामेंट में लोकसभा और Rajya Sabha के मेंबर्स कैसे बैठते हैं, लोकसभा का मैंने आपको क्लियर किया, Rajya Sabha का भी मैंने क्लियर किया, लेकिन मैं वापस से रिपीट करता हूं कि Rajya Sabha के जो मेंबर्स हैं वो इनडायरेक्टली इलेक्ट होते हैं पब्लिक के द्वारा। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग इलेक्ट करते हैं, हम लोग वोट देते हैं एमएलए को हमारे एरिया के, और एमएलए कौन होते हैं, मेंबर्स ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली। मैं एक बार आपको वापस आगे बता दूंगा कि एमएलए कौन होते हैं, ठीक है। तो हम लोग इलेक्ट करते हैं एमएलए को, और एमएलए सिंगल ट्रांसफरेबल वोट के द्वारा Rajya Sabha के मेंबर्स को चूज करते हैं, और वो लोग जाकर पार्लियामेंट में Rajya Sabha की जो सीट्स होती हैं वहां पर जाकर बैठते हैं। और इनका जो टेन्योर होता है वो छह साल का होता है, और लेकिन हर दो साल में election commission of India vote करवाती है, इलेक्शंस कंडक्ट करवाती है, जिसमें वन थर्ड सीट्स का हर दो साल में इलेक्शन करवाया जाता है। रिसेंटली अपने पांच से छह स्टेट्स का अभी इलेक्शन कंडक्ट करवाया था, जिसमें पंजाब, गोवा, मणिपुर, उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे स्टेट्स थे जिनका इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने इलेक्शंस कंडक्ट करवाए थे। अब हम आगे चल रहे हैं कि भाई एमएलए एमपी होते कौन है।
यहां पर बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, एमएलए और एमपी में क्या डिफरेंस है। देखो, लोग पार्लियामेंट में कौन बैठ रहे हैं, लोकसभा और Rajya Sabha, यानी दोनों हाउसेस। और जिनको अब वो पार्लियामेंट में बैठ रहे हैं तो वो पार्लियामेंट के मेंबर्स हो गए, तो उन्हीं को कहा जाता है मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट। जो पार्लियामेंट में बैठते हैं उनको कहा जाता है मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट, और उन्हीं को हम शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं एमपी, यानी कि मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट में जिसमें लोकसभा और Rajya Sabha के दोनों के मेंबर्स काउंट होते हैं, ठीक है। और जो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट हैं ये रिप्रेजेंटेटिव और इलेक्टेड होते हैं हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी से। कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या होता है ये मैं आपको एक बार बता देता हूं, आगे मैं बता दूंगा, फिलहाल आपको कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या होता है, ठीक है। तो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट रिप्रेजेंट किसको करते हैं, कंट्री को, और एमएलएज रिप्रेजेंट करते हैं स्टेट को, ठीक है। अब एमएलए क्या होता है, मेंबर्स ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, यानी जो एमएलए होते हैं वो विधानसभा के मेंबर होते हैं, ठीक है। एमएलए रिप्रेजेंट करते हैं स्टेट को। अब हम कुछ और भी डिफरेंस पढ़ लेते हैं। मैंने आपको बताया एमएलए जो है पब्लिक के द्वारा इलेक्ट होता है। MLA is the elected member of legislative assembly, यानी कि जो विधानसभा है उस उसमें से विधानसभा के जो चुनाव होते हैं, अब विधानसभा के चुनाव मैंने अभी आपको बताया। अब विधानसभा के चुनाव कैसे, ये जो अभी जो चुनाव हुए हैं, जो योगी जी अपने उत्तर प्रदेश में अभी चुनाव हुए, योगी जी कल जीत गए। अब ये विधानसभा के तो चुनाव थे, विधानसभा में पार्टीज खड़ी होती हैं, ठीक है, खड़ी होती हैं। अब वो लोग एमएलए, ये एमएलए तो हैं, ये क्या बोलते हैं, ठीक है। तो पार्टी खड़ी हुई, मान लो चुनाव हुए, अब उसमें जो भी पार्टी जीत गई वो अपने लीडर को as a chief minister appoint कर देती है, ठीक है। तो ये विधानसभा चुनाव है। तो एमएलए कहां से इलेक्ट होता है, पब्लिक के द्वारा। हम ही लोगों ने तो वोट दिए थे, तभी तो ये पार्टीज जीती हैं। तो एमएलए किसके द्वारा इलेक्ट हो रहे हैं, हम पब्लिक के द्वारा, ठीक है। हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी, या कॉन्स्टिट्यूएंसी का मतलब होता है यहां पर हर एक स्टेट के द्वारा, ठीक है। MLAs are elected by the voters of the of a constituency. Constituency मतलब हम, यानी कि हमारा एक राज्य, हमारा। अब मैं एक और बात बताता हूं, एमएलए को मैं और डिफाइन करूं आपको। देखो, उत्तर प्रदेश में कॉन्स्टिट्यूएंसी बहुत सारी होती हैं, यानी कि मैं बात करूं उत्तर प्रदेश में 80 कॉन्स्टिट्यूएंसी हैं, 80, ठीक है, यानी 80 एमएलएज। आप समझो उत्तर प्रदेश में 80 सीट्स हैं, 80 एमएलएज होंगे जो एमएलए डिसाइड करेंगे अपने चीफ मिनिस्टर को, समझे। असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी जो कि स्टेट लेवल पे, मैं आपको और अच्छे से समझाता हूं। ये देखो, ये पिक्चर आप देख रहे हो, इसको मैं जूम करता हूं, देखो ये एक सेकंड, ये नहीं, ये तो एमपी हो गए, ये एमएलए आप देखो यहां पर, उत्तर प्रदेश की हम बात करते हैं, उत्तर प्रदेश की, ये देखो कॉन्स्टिट्यूएंसी बताते हैं, सॉरी कॉन्स्टिट्यूएंसी, आप यहां पर मैं बात कर रहा हूं लेजिस्लेटिव असेंबली की। तो उत्तर प्रदेश में टोटल कितनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं? 403, यानी कि बीजेपी भारतीय जनता पार्टी 403 है उत्तर प्रदेश की, वेस्ट बंगाल की है दो सौ चौरानवे, उत्तराखंड की 70, त्रिपुरा की 60। तो हर एक स्टेट की कुछ सीट्स हैं, मतलब प्रॉपर फिक्स्ड सीट्स हैं, और वो सीट्स में हर एक, मतलब हर एक एरिया वाइज कुछ एरियाज होते हैं सेपरेट, या डिस्ट्रिक्ट हो गए डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, या कुछ एरियाज होते हैं, है ना। मतलब हर एक एरिया में मतलब हर एक एमएलए खड़ा होता है और वो एमएलए जीतता है उस जगह से, ठीक है। क्योंकि देखो उत्तर प्रदेश में 403 सीट्स क्यों है? क्योंकि यहाँ की पॉपुलेशन ज़्यादा है। पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग वहाँ के जो आ, क्या बोलते हैं गवर्नमेंट बॉडी होती है, चाहे जिसको हम मेंबर कहते हैं लेजिस्लेटिव असेंबली का, ठीक है, एमएलए कहते हैं, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली। तो ये कुछ पब्लिक के अकॉर्डिंग होता है। जैसे मैं बताऊं यहाँ पर, मान लो मैं बात कर रहा हूं कन्नौज है, उत्तर प्रदेश में कन्नौज डिस्ट्रिक्ट है, उस डिस्ट्रिक्ट के अंडर जितना भी बड़ा इलाका, जितना भी एरिया आता है, मान लो उस एरिया में पांच लाख जनता रहती है, सपोज पांच लाख जनता रहती है, तो उस पांच लाख जन, जनता के ऊपर एक लीडर होगा, मेंबर होगा उस असेंबली, उस लेजिस्लेटिव, उस राज्य में उस पांच लाख की जनता के ऊपर एक मेंबर होगा, ठीक है। और वो मेंबर अगर जीतेगा, मान लो हमारे इधर से एक मेंबर खड़ा हुआ और वो इस पांच लाख जनता का लीडर बन रहा है, तो वो जीता, तो इस तरह से उस पार्टी की जीत होती है, ठीक है। तो ये होते हैं members of legislative legislative assembly, ये मेंबर्स होते हैं और ये अपने चीफ मिनिस्टर को, अपने लीडर को एक राज्य का चीफ मिनिस्टर बनाते हैं, ठीक है। और ये एमएलए ही वोट देते हैं, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट के द्वारा अपने Rajya Sabha के मेंबर को भी चुनते हैं और ये पार्लियामेंट में भेजते हैं, ठीक है। ये कहानी होती है एमएलए की। इसलिए एमएलए किसके द्वारा इलेक्ट हो रहे हैं? हम पब्लिक लोग वोट देते हैं, हमारे एरिया में जो भी हमारे लीडर खड़ा होता है, हमारे एरिया का मेंबर खड़ा होता है, उसको हम वोट देते हैं और वो लोग जब जीत जाते हैं तो वो लोग डिसाइड करते हैं कि Rajya Sabha में कौन सा मेंबर जाकर बैठेगा, कौन सा मेंबर रिप्रेजेंट करेगा अपने स्टेट को, और वो इलेक्शन उनका होता है सिंगल ट्रांसफरेबल वोट के द्वारा, ठीक है। अब हम बात करने वाले मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट की, जो कि भाई लोकसभा और Rajya Sabha दोनों हाउसेस के मेंबर्स होते हैं, ठीक है। और ये वर्क करते हैं किसके बिहाफ पर? अपने स्टेट, अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी, अपनी यूनियन टेरिटरी को रिप्रेजेंट करते हैं। और एमपी ऑफ लोकसभा यानी जो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट हैं, ठीक है, लोकसभा के, वो डायरेक्टली किससे आते हैं? पब्लिक के द्वारा। बट जो Rajya Sabha के मेंबर्स हैं वो किसके द्वारा आते हैं? एमएलएज के द्वारा। और ये पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी के होते हैं और ये सेंट्रल लेवल को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो यही थी। अब मेंबर्स, अगर मैं एमपी की बात करूं तो यहां पर मैंने आपको बताया उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में आप देखो 80, उत्तर प्रदेश के टोटल जो एमपी हैं वो है कितने, 80, यानी कि मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट। यहाँ पर आंध्र प्रदेश में 25, सिक्किम में 1, तमिलनाडु में 39, ठीक है। तो ये कुछ सीट्स होती हैं लोकसभा सीट्स। उत्तर प्रदेश में कितनी सीट्स हैं, 80 है, यानी 80 मेंबर्स लोकसभा में बैठते हैं जाकर उत्तर प्रदेश की तरफ से, ठीक है। 80 सीट्स हैं और 80 सीट्स लोकसभा में उत्तर प्रदेश स्टेट की फिक्स हैं, ठीक है। तो यही थी। और अब विधानसभा के इलेक्शन से हमें मैं बताने वाला था आपको कि भाई विधानसभा के मैंने आपको बताया पब्लिक के द्वारा इलेक्ट होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक और बात करने वाला हूँ कि विधानसभा के जो इलेक्शन है वो भी सेम लाइक लोकसभा, हर पाँच साल में इलेक्शंस कंडक्ट करवाए जाते हैं। और each state election going to different time period, यानी कि मैंने आपको बताया ना कि अभी अपने रिसेंटली पाँच से छह स्टेट्स के इलेक्शन करवाए गए, पंजाब, गोवा, ये मैंने आपको बता चुका, ठीक है। तो जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है वो अलग अलग टाइम पीरियड पे इलेक्शंस कंडक्ट करवाती रहती है हर एक अलग अलग स्टेट्स के, और हर एक पार्टी को जीतने के लिए पचास परसेंट से वोट ज़्यादा चाहिए। और winning party winning party in each state MLA choose his leader as a chief minister. मैंने आपको बताया जो भी पार्टी जीतती है हमारे एरिया में, जो भी एमएलए जीता, तो हर एक उत्तर प्रदेश में अलग अलग कुछ एरियाज होते हैं, हर एक एरिया के एमएलए जीतते हैं, वो डिसाइड करते हैं उनका चीफ मिनिस्टर कौन होना चाहिए, वो अपने लीडर को खड़ा करते हैं। और अगर मेजोरिटी प्रूव करने में असफल होते हैं तो वो भी गठबंधन कर सकते हैं। मान लो बीजेपी सपा के साथ यानी अखिलेश यादव के साथ गठबंधन कर सकती है। सपोज अगर बीजेपी नहीं तो आपने देखा मायावती और अखिलेश यादव ने गठबंधन किया था, ठीक है। तो ये विधानसभा के इलेक्शन होते हैं। और इसी के साथ हमारा जो है वो Election process जो भी थी मैंने आपको सारी बताई। और कुछ और भी एक्स्ट्रा हैं, जैसे कि सेम प्रिंसिपल किस पर अप्लाई होते हैं, पंचायत और म्युनिसिपल इलेक्शन पर। हर एक विलेज और टाउन डिवाइड होता है सेवरल वार्ड्स में, ठीक है, जो को कॉन्स्टिट्यूएंसी की तरह होते हैं। हर वार्ड इलेक्ट करता है अपने मेंबर को और अर्बन लोकल बॉडी को। और sometime these constituencies are counted as seats for each constituency represents one seat in the assembly, ठीक है। तो अपने जो लोकल जो टाउन और विलेजेस वगैरह होते हैं वहां पर एक वार्ड होता है, सेम किसकी तरह, कॉन्स्टिट्यूएंसी की तरह, और वहां पर अपना हर एक मेंबर खड़ा होता है और हम जाकर वहां पर वोट देते हैं। और वो मेंबर्स कहाँ पर, उनकी एक सीट फिक्स होती है कॉन्स्टिट्यूएंसी में और वो रिप्रेजेंट करते हैं असेंबली की सीट्स पर। तो यही था आज के हमारे इस वीडियो में। आई होप आप समझ गए होंगे। अगर आपको अभी भी कोई डाउट है तो आप प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा। और इसी के साथ हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, have a good day and bye.